तो सवाल हाँ तो
विनोद जी, अब इस सवाल पर आ जाते हैं कि होना चाहिए, क्यों होना चाहिए? अगर बीजेपी यानी कि जो रूलिंग पार्टी है किसी तरह के कंफ्यूजन में है तो वो सिर्फ वोट मैनेजमेंट के चलते कि भाई 2015 में बयान दे दिया था, आरक्षण की समीक्षा होगी तो लेने के देने हो गए। अब भी ये जो सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला है, अगड़े इतने, ब्राह्मण, बनिया, राजपूत सब इधर, चवालीस प्रतिशत ओबीसी भी खींचे चले आए, गैर यादव, गैर मुस्लिम, मुस्लिम छोड़ दीजिए अगर गैर यादव की बात कर लें, तो क्या ये सोशल इंजीनियरिंग पे बड़ा प्रहार हो जाएगा क्या जातिगत जनगणना पर? एक स्पष्ट अगर कोई बात कह देंगे, कराएँगे या नहीं कराएँगे?
देखिए, मैं पूछता हूँ, जातिगत जनगणना जनगणना क्यों नहीं होनी चाहिए? दिक्कत क्या है? जाति इस समाज का, भारतीय समाज का यथार्थ है और ये सबको मालूम है, कौन इससे इनकार करेगा भारत में जाति व्यवस्था नहीं है। और जाति व्यवस्था की तमाम जो कमियां खामियां रही हैं, सामाजिक विकास में जो अवरोध रहे हैं, वो हम सबके सामने हैं कि कैसे समाज के अनेक वर्ग जो है उनको हजारों साल तक, सदियों तक जो है तमाम शिक्षा से और तमाम अधिकारों से वंचित रखा गया है। तो ये तो यथार्थ है। इसीलिए जब मंडल एक आया था तो बड़ा पहले विरोध हुआ। आज मुझे कोई उत्तर दे कि मंडल वन का फायदा हुआ या नुकसान हुआ? ये हमारे पैनलिस्ट में कोई कहे कि फायदा हुआ या नुकसान हुआ? मुझे नहीं लगता कोई कहेगा कि नुकसान हुआ, और कोई कोई कहने की स्थिति में नहीं होगा। और अगर नुकसान हुआ हो तो फिर सरकार बदल देती उसको। जो विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार जो मंडल एक लेके आई, अब किन परिस्थितियों में लेके आई वो अलग बात है। वो वो अलग बहस है कि देवीलाल जी अलग हो गए थे, रैली हो रही थी, शरद जी और रामविलास पासवान ने कैसे उन पर दबाव डाला और वो आया, लेकिन लेके आई। उस सरकार को गिराया किसने? कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी ने मिलकर। भाजपा ने समर्थन वापस लिया क्योंकि आडवाणी जी की गिरफ्तारी हुई बिहार में, और हाउस में दोनों ने मिलकर वोट दिया। कम्युनिस्ट पार्टियां साथ में थी वीपी सिंह की सरकार के, और जनता दल का एक धड़ा जो है चंद्रशेखर जी के नेतृत्व में अलग हो गया था, और बड़ा विरोध हुआ, सड़कों पर विरोध हुआ। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इंडोर्स किया कि मंडल आयोग सही है, संवैधानिक है। आज कोई पार्टी मंडल आयोग की सिफारिशों के खिलाफ नहीं जा सकती। तो एक सामाजिक एक काम पूरा हुआ ना। पिछड़े पाँव सौ में साठ की बात समाजवादियों ने की, लोहिया जी ने की, संसोपा ने बांधी गांठ, पिछड़े पाँव में सौ में साठ, लेकिन सत्ताईस साढ़े सत्ताईस परसेंट मिला।
नहीं, अब लेकिन ये जो दुविधा फंसी है कि भाई आप संवैधानिक दर्जा दे देंगे पिछड़ा आयोग को, रोहिणी कमीशन बना देंगे, विश्वकर्मा योजना लॉन्च कर देंगे, सब हो जाएगा, ओबीसी मंत्री, एमएलसी, सांसद, एमएलए सब गिना देंगे, लेकिन जातिगत जनगणना पर ये बड़ा वोट बैंक हो जाता है कि भाई हिंदुओं को बांटने की कोशिश।
अब देखिए, हिंदू कहाँ बटे, यही तो मुझे लगता है पहले नहीं बटे थे क्या जातियों में? जब जाति जनगणना नहीं हुई तब भी बटे हुए थे। शादी ब्याह, रोटी बेटी के रिश्ते, उठना बैठना सारे जाति के आधार पर होते थे। वो तो सामाजिक सुधार आंदोलन चले जिस तरह से आर्य समाज के और तमाम सारे गांधी जी का, बाबा साहब अंबेडकर का, डॉक्टर लोहिया, तो उससे काफी दूरियां मिटी। और लेकिन सवाल ये है कि बीमारी अगर समाज में है कोई तो उसका डायग्नोसिस ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी है? आप दबाए बैठे रहिए कि दर्द हो रहा है लेकिन डॉक्टर के पास नहीं जाएँगे, सर्जरी नहीं कराएँगे, एक्सरे नहीं कराएँगे। अरे एक बार ये भ्रम टूट जाए ना 1931 के बाद 2023 लगभग 100 साल हो जाएँगे 2031 में। तो ये भ्रम एक बार सामने आंकड़े सामने आ जाए कि कौन सी जाति कितनी है उसमें देश कहाँ टूट रहा है कहाँ से भाई ठीक है मान लीजिए इतने परसेंट ये है इतने परसेंट उसी हिसाब से फिर आप उनके अधिकार उनके संरक्षण की बात कर सकते हैं। उसी आधार पर रोहिणी कमीशन की जो बात हो रही है रोहिणी कमीशन ने खुद अभी अजय जी ने बताया कि उसमें है कि लागू करने के लिए जाति जनगणना के आंकड़े ज़रूरी है ही तभी तो आप उन जातियों को लाभ देंगे जिनको आरक्षण का लाभ नहीं मिला।
नहीं, ये वोट बैंक का खिसक खिसकना कहीं पर ये डर आता है क्या?
नहीं इसमें समस्या ये आ रही है समस्या ये आ रही है कि बीजेपी की समस्या नहीं है इसमें। इसमें बीजेपी का जो मातृ संगठन है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ उसकी समस्या है। इसीलिए बीजेपी में अलग अलग बयान मिलते हैं। केशव प्रसाद मौर्य कुछ कहते हैं राजनाथ जी कभी कहते हैं कराएँगे वो गृह राज्य मंत्री कहते हैं नहीं कराएँगे। कभी जो है बताया जाता है कि इतने पिछड़े या सांसद हैं इतने पिछड़े मंत्री हैं लेकिन कारण उसका ये है कि जो संघ की जो हिंदुत्व की जो पूरी विचारधारा है और जो राम मंदिर आंदोलन के बाद हिंदू हिंदुत्व की राजनीति जो परवान चढ़ी है और संघ ने और की सोशल इंजीनियरिंग ने और भारतीय जनता पार्टी की सोशल इंजीनियरिंग ने गोविंदाचार्य जी ने जो सोशल इंजीनियरिंग का टर्म दिया उसमें जो मंडल और कमंडल को मिला के उन्होंने एक अपना पूरा एक मतदाता समूह जनाधार वर्ग तैयार किया जिससे आज बहुमत की सरकार है।
हाँ। हाँ। उसमें डेंट लगने का खतरा है।
उसमें वर्टिकल डिवीज़न होने का खतरा है।
वर्टिकल डिवीज़न डॉक्टर अजय।
होने का खतरा इसलिए है कि जो हिंदू पहचान देने की बात है वो जातीय अस्मिता के आगे आने का एक संघ को लगता है खतरा है।
हाँ हाँ। बिल्कुल डॉक्टर अजय क्या इसीलिए जिस रोहिणी कमीशन का डॉक्टर अजय इसीलिए रोहिणी कमीशन को तेरह बार एक्सटेंशन दिया गया।
वो एक उनके सामने एक दुविधा है इसलिए वो एक समस्या है।
क्या ये सारी कवायद इसीलिए वर्टिकल डिवीज़न का खतरा कि भाई अगड़ों की पार्टी का टैग है आपके पास? ये कहा जाता है कि हिंदुत्व की आप राजनीति करते हैं अस्सी बीस की राजनीति करते हैं।
नहीं पिछड़ों का एक बड़ा आधार इनके साथ है।
अब आकर वो जो पिछड़ों का आधार आ गया
पिछड़ों पिछले 2014 से लेकर 2019 22 तक जो उत्तर प्रदेश वगैरह में एक बड़ी सबसे ज़्यादा जो अति पिछड़ों का वोट बीजेपी को मिला है।
तो आप तो अजय अस्सी बीस की राजनीति करने वाले लोग, हिंदू मुसलमान की राजनीति करने वाले लोग, उस अस्सी में ये अपना शेयर मांगने आ गए तो यही वर्टिकल डिवीज़न का खतरा है क्या?
गरिमा जी गरिमा जी चलिए डिवीज़न डिवीज़न का खतरा और हम कितने डर रहे हैं ये बात की बात है। आपके पैनल पे अभी इंडिया अलायंस के तीन लोग बैठे हुए हैं। मैं घोषणा करता हूँ कि बहुमत आए हमारे पास और भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी, हमारा प्रधानमंत्री ओबीसी होगा, हर हाल में होगा। अगर हम मिली जुली सरकार बनाएँगे तब भी हमारा प्रधानमंत्री ओबीसी होगा। ये करे तीनों घोषणा अभी आपके सामने, अभी एक्सपोज हो जाएँगे।
सुनील सिंह साजन से एक छोटा सा रिमार्क ले लेती हूँ, फिर मैं लौटती हूँ आपके पास।
दस सेकंड देता हूँ, घोषणा करें तीनों में से कोई।
सुनील सिंह साजन
जी।
हम्म ओबीसी प्रधानमंत्री।
देखिए गरिमा जी, मैं केवल एक बात कहूँगा, Vinod Agnihotri जी ने लगभग सारी बातें साफ।
घोषणा करिए ना, दाएं बाएं नहीं, जलेबी नहीं पकानी है।
अब हम
एक एक करके। डॉक्टर अजय, ये ये
हम
अपना
प्रवृत्ति नहीं इस प्रोग्राम
बनाएँगे
समय दिया मैंने आपको।
की।
प्रधानमंत्री।